Hello students, welcome to Daksh Academy Ladwa. बच्चों, हमने मैथ्स में पाँच सौ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो प्रीवियस ईयर्स में आए हुए हैं उनकी एक सीरीज स्टार्ट की हुई है। आज नेक्स्ट क्लास हम उसमें लेंगे। सो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए बच्चों, फर्स्ट क्वेश्चन है, संख्याओं एक दो तीन चार हज़ार तक को परस्पर गुणा किया जाता है तो गुणनफल के अंत में दाईं ओर से शून्यों की संख्या कितनी होगी। ऑप्शंस आपके सामने हैं। तो पहले तो क्वेश्चन की लैंग्वेज को समझिएगा बच्चों। यहाँ पे नंबर्स दिए गए हैं आपको, ये कहा जा कहा गया है कि वन से लेकर वन थाउजेंड तक। इसका मतलब क्या बच्चों, देखिएगा कि आपस में आप अगर आप इनको मल्टीप्लाई करते हैं इस तरह से एक हज़ार तक, तो जो रिजल्ट आएगा ना यहाँ पे, उसमें लास्ट में शून्यों की संख्या कितनी होगी। तो ऑप्शंस आपके सामने हैं, ये ऑप्शंस दिए हुए हैं। ऐसे क्वेश्चंस को बेटा बड़े आसानी से हम कर सकते हैं और वो किस तरह से होंगे देखिएगा ज़रा। जो भी लास्ट नंबर है उसको आपने फाइव से डिवाइड करना है। ओके, ध्यान से समझ लें ज़रा। जो भी यहाँ पे लास्ट नंबर दे रखा है उसको आपने फाइव से डिवाइड कर देना है। यहाँ पे क्या आएगा बच्चों देखिएगा, दो सौ आया है। फिर दो सौ को आपने क्या करना है, फिर से पाँच से भाग कर देना। तो इस तरह से आपके पास ये फोर्टी आएगा। फोर्टी को आपने फिर से पाँच से भाग कर देना है, तो बच्चों ये आएगा आपके पास एट। अभी एट फाइव से और डिवाइड हो सकता है तो हम इसको और डिवाइड करेंगे, तो यहाँ पे बच्चों आ जाएगा वन। ओके, अब देखिएगा वन आगे फाइव से डिवाइड नहीं हो सकता तो आपने इसको यहाँ पर डिवीजन को रोक देना है। क्लियर है बच्चों? तो यहाँ तक आपने क्या करना है, इन सभी को प्लस कर देना है। तो जब आप इन सभी को प्लस करते हो तो ये आता है टू फोर्टी नाइन। इसका मतलब है कि जब हम इस तरह से जो कॉन्टिन्यूटी में नंबर होंगे, जब हम उनको मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारे पास जो शून्यों की संख्या बनेगी इसमें हज़ार तक, वो बनेगी टू फोर्टी नाइन। तो ऑप्शन नंबर वन हो गया आपके पास। ये ध्यान रखिए कि कॉन्टिन्यूटी में इस तरह से नंबर हो हमारे पास वन से लेकर। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। जब किसी संख्या को एक सौ इक्कीस से भाग किया जाता है तो शेष जो है वो पच्चीस बचता है। बच्चों देख लीजिएगा जरा ध्यान से इस क्वेश्चन को। यदि उसी संख्या को ग्यारह से भाग किया जाए तो शेष क्या होगा। ओके, यहाँ देखिएगा आपको क्या कहा जा रहा है कि अगर हम संख्या को एक सौ इक्कीस से भाग करें तो हमारे पास शेष आता है पच्चीस, लेकिन अगर हम उसी संख्या को ग्यारह से भाग करें तो फिर क्या शेष होगा। ऐसे क्वेश्चनों को करने के लिए बच्चों बहुत ही आसान मेथड है। तो जो आपका यहाँ पे शेष बचा हुआ है ना, उस शेष को ही आप इससे डिवाइड कर दें जो यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है। तो ग्यारह दूनी बाईस होंगे बच्चों यहाँ पे, तो शेष कितना बचा, थ्री। तो इसका मतलब जब हम उस संख्या को ग्यारह से डिवाइड करेंगे तो हमारे पास शेषफल कितना आएगा बच्चों, थ्री, यानी कि ऑप्शन नंबर डी आया। दोनों ही क्वेश्चन बच्चों बहुत इंपॉर्टेंट हैं। कुछ और क्वेश्चन हम इसी तरह से डिस्कस करते हैं। वह छोटी से छोटी पूर्ण वर्ग संख्या जो दस, बारह, पंद्रह, अठारह से विभाजित हो। पहले तो आप क्वेश्चन की लैंग्वेज को जरा ध्यान से समझ लीजिएगा। छोटी से छोटी पूर्ण वर्ग संख्या। अब देखिएगा बच्चों, जब कभी भी हम बात करते हैं ना कि संख्या किसी इन नंबर से डिवाइड होगी तो इसका मतलब एल सी एम फाइंड आउट करना है हमें। यहाँ पे ध्यान रख लीजिएगा बच्चों, एल सी एम जो होता है वो हमेशा नंबर से डिवाइड होता है। जो भी नंबर्स दे रखे हो ना, उनसे वो डिवाइड होता है, और एच सी एफ जो है वो नंबर्स को डिवाइड करता है। तो एक तो बात यहाँ पे क्लियर हो गई कि हमें इनका एल सी एम फाइंड आउट करना है। दूसरी बात बच्चों आपने ये ध्यान रखनी है कि यहाँ पे पूर्ण वर्ग संख्या दिया दी गई है, तो ये थोड़ा सा क्वेश्चन चेंज है, लैंग्वेज को ज़रा समझिएगा। लेकिन हम फर्स्ट स्टेप करते हैं बच्चों, सबसे पहले हम इसका एल सी एम फाइंड आउट करते हैं। ओके, तो एल सी एम का एक मेथड तो बच्चों ये है हमें फाइंड आउट करने का, इनको फैक्टराइज कर लेते हैं। ओके, तो यहाँ पे देखिएगा सबसे पहले हम क्या करेंगे, टू से डिवाइड कर देंगे, तो ये कितना आ जाएगा बच्चों सिक्स, और यहाँ फिफ्टीन और यहाँ पे नाइन। ये हम बता चुके हैं जब हमने इनके कंसेप्ट क्लियर करवाए थे कि अगर कोई नंबर किसी फर्दर नंबर को आगे डिवाइड करता तो उसको हम यहीं पे कट कर सकते हैं। ओके, फिर हम यहाँ पे क्या करेंगे बच्चों, थ्री से डिवाइड करेंगे इसको, थ्री टू जा थ्री फाइव जा और थ्री थ्री जा नाइन, इस तरह से आ जाएगा। आगे अब ये डिवाइड नहीं होता। अब यहाँ पे देखिएगा बच्चों, हमने इनका एल सी एम की अगर हम बात करें तो क्या हो जाएगा बच्चों, टू इंटू टू, थोड़ा सा हम इसको सीरीज में लगा लेते हैं यहाँ पे इस तरह से। ओके, तो अगर एल सी एम की बात करें तो एल सी एम बच्चों आपके पास ये आ जाएगा, और यहाँ से जो मल्टीप्लिकेशन आती है बच्चों वो आती है one eighty. One eighty first answer आपको दे रखा है, लेकिन ये आंसर इस क्वेश्चन का नहीं है क्योंकि इस क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है पूर्ण वर्ग संख्या। ओके, और परफेक्ट स्क्वायर तो आपको पता क्या होता है, जैसे टू का स्क्वायर फोर होता है, फोर परफेक्ट स्क्वायर है, थ्री का स्क्वायर नाइन होता है। ओके, तो ये परफेक्ट स्क्वायर में आते हैं नंबर हमारे, और आप यहाँ से देख भी रहे होंगे कि ये पेयर हमारे कंप्लीट नहीं है, तो यानी कि जो इनकी मल्टीप्लिकेशन होगी वो परफेक्ट स्क्वायर नहीं होगी। तो परफेक्ट स्क्वायर कंप्लीट करने के लिए बच्चों हमें क्या करना पड़ेगा, एक फाइव से और मल्टीप्लाई करना पड़ेगा इसको। ठीक है, तो जब हम इनको मल्टीप्लाई करते हैं देखिएगा फाइव टू जा टेन, फाइव टू जा टेन, ओके, तो ये तो हंड्रेड हो गया, थ्री थ्री जा कितना हो गया बच्चों नाइन। तो जब इनकी मल्टीप्लिकेशन करते हो तो बच्चों ये आता है नाइन हंड्रेड, और नाइन हंड्रेड एक परफेक्ट स्क्वायर नंबर है। ओके, तो इस तरह से आप ऐसे क्वेश्चन को ये पेयर कंप्लीट करके भी कर सकते हैं, और कई बार हम इसको ऑप्शन से भी ट्राई कर सकते हैं। ओके, तो वो भी एक मेथड आप अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन ये कंसेप्ट भी आपको क्लियर होना चाहिए। अब देखिएगा एक क्वेश्चन और है, अस्सी का पंद्रह प्रतिशत का पाँच प्रतिशत। तो यहाँ पे देखिए क्या दिया गया आपको कि अस्सी का का मतलब मल्टीप्लिकेशन होता है। अब दो बार बच्चों इसमें परसेंटेज आया है, इसका मतलब दो बार आप यहाँ पे हंड्रेड भी लगाओगे। क्लियर है, बीस चौके अस्सी, बीस पंजे सौ, पाँच से पाँच कैंसिल हो गया। आगे भी हम इसको कैंसिल कर सकते हैं, लेकिन देखिएगा पंद्रह चौके साठ और नीचे है हंड्रेड, तो इसका मतलब जीरो पॉइंट में सिक्स आपका आंसर आ गया। ओके, तो ऑप्शन डी आपके पास आया। तो ये नेक्स्ट क्वेश्चन है बच्चों देखिएगा, कोई धनराशि चक्रवृद्धि ब्याज यानी कि कंपाउंड इंटरेस्ट से छः वर्ष में दुगनी हो जाती है, उसी ब्याज दर से वह धनराशि अपने से आठ गुना कितने समय में होगी। तो इस तरह के क्वेश्चन को करने के लिए बच्चों फॉर्मूलों की ज़रूरत नहीं है, हम इनको डायरेक्ट करेंगे। यहाँ पे देखिएगा जो पैटर्न मैं आपको बता रहा हूँ, यहाँ पे दिया गया है कि छः वर्ष में वह धनराशि खुद का दुगना हो जाती है। ओके, दो गुना हो जाती है। तो पैटर्न को आप समझिएगा, यहाँ पे जो इधर प्लस और इधर मल्टीप्लिकेशन। मतलब क्या है बच्चों कि जैसे छः साल है तो छः साल इसमें और प्लस कर देंगे तो बच्चों ये कितना हो जाएगा, बारह वर्ष। ध्यान से समझ लीजिएगा। और इधर दो को दो से गुणा कर देंगे हम तो यहाँ पे बच्चों आएगा कितना, फोर, यानी कि ये धनराशि बारह वर्ष में खुद का चार गुना हो जाएगी। ओके, फिर से हम और प्लस करते हैं क्योंकि हमें निकालना कितना बच्चों यहाँ पे देखिएगा आठ गुना निकालना है, तो फिर से प्लस करेंगे। ध्यान रखिएगा हर बार ये नंबर प्लस होता चला जाएगा। तो यहाँ पे कितना हो गया बच्चों देखिएगा अठारह वर्ष। ओके, और इसी तरह से इसको मल्टीप्लाई करेंगे, फोर को टू से और मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा बच्चों देखिएगा, इस तरह से आपस में मल्टीप्लाई करके आठ गुना हो जाएगा। ये तो पैटर्न समझा रहा हूँ, उसके बाद आप इसको डायरेक्ट कर सकते हो। ओके, यानी कि आठ गुना होने में उस राशि को कितना समय लगेगा बच्चों, अठारह वर्ष। तो यही आपका आंसर हो जाएगा। समझ पा रहे हो इस पॉइंट को? तो जब कभी कोई भी ऐसा क्वेश्चन आए बच्चों तो आपने क्या करना, इधर प्लस करते चले जाना है और इस तरफ आप इसको मल्टीप्लाई करते चले जाओगे। समझ पा रहे? ओके, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। किसी धनराशि पर चार प्रतिशत वार्षिक दर से दो वर्षों के साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज का अंतर एक रुपया है। ओके, तो वह धनराशि कितनी होगी? छह सौ पचासी आपके पास ऑप्शंस दे रखी हैं चार। ओके, तो ऐसे क्वेश्चनों को करने के लिए बच्चों कई बार बच्चे क्या करते हैं, माना मूलधन सौ लेंगे, फिर उसका साधारण ब्याज निकालेंगे, फिर चक्रवृद्धि ब्याज निकालेंगे, फिर दोनों का डिफरेंस, फिर आगे यूनिटरी मेथड लगा के इसको सॉल्व करेंगे। ओके, उससे बहुत लंबा हो जाता है बच्चों। इसके लिए क्या करना है हमें, जरा मैं आपको बता रहा हूँ। यहाँ पे देखिएगा डी फॉर डिफरेंस, इस फॉर्मूले को आपने याद रख लेना बस। ओके, बहुत ही आसान है। देखिएगा दो साल का फॉर्मूला जब आपको दे रखा हो दो साल का अंतर, तो आपने इस फॉर्मूले को याद रखना है। ओके, डी फॉर डिफरेंस यानी कि अंतर आएगा, पी मूलधन को शो करेगा और आर जो है वो जो दर को शो करेगा। तो यहाँ पे हंड्रेड स्क्वायर और यहाँ पे आर स्क्वायर. तो हम क्या लिखेंगे, वैल्यूज पुट करेंगे। डी की जगह पे क्या आ जाएगा बच्चों, वन आ जाएगा। पी आर कितना बच्चों देखिएगा, फोर इंटू फोर यानी कि इसका स्क्वायर करना हमने, तो यहाँ पे बच्चों कितना आएगा, हंड्रेड इंटू में हंड्रेड। तो जब आप इसको कैंसिल करते हैं तो ट्वेंटी फाइव, इसको कैंसिल करते हैं तो ट्वेंटी फाइव, और ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर कितना होता है बच्चों, सिक्स ट्वेंटी फाइव। उसको आप इस तरफ लेके जाओगे तो इसका मतलब जो P की वैल्यू आई वो सिक्स ट्वेंटी फाइव आ गई आपके पास। जो मूलधन है वो छः सौ पच्चीस है। तो इस मेथड से बच्चों बहुत आसान हो जाता है और ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, ध्यान से देख लीजिएगा। D is equal to P R square और बाय में हंड्रेड स्क्वायर, इसको याद रख लीजिएगा जब समय जो है वो दो साल दे रखा हो। ओके, मोस्टली क्वेश्चन बच्चों इसी टाइप का आता है। तो जब समय दो साल होगा तो आप इस तरह से सीधा मूलधन निकाल सकते हैं। कुछ और क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। देखिएगा बच्चों एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है। एक रेलगाड़ी आठ सौ मीटर और चार सौ मीटर लंबे दो पुलों को क्रमशः सौ सेकंड और साठ सेकंड में पार करती है। रेलगाड़ी की लंबाई हमें ज्ञात करनी है। बच्चों इस टॉपिक के ऊपर हम बहुत ही शानदार वीडियोज़ कई और बना चुके हैं, तो आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाके वहां से भी उनको देख सकते हैं। चलिएगा देखिएगा इस क्वेश्चन को करने का बहुत ही आसान तरीका है बच्चों, और वो है बच्चों पिक्टोरियल फॉर्म। मान के चलते हैं कि रेलगाड़ी की लंबाई है और ये एक आठ सौ मीटर लंबे पुल को पार करती है। ओके, इसी तरह से दूसरी सिचुएशन जो है बच्चों उसमें रेलगाड़ी की लंबाई सेम रहेगी, लेकिन जो पुल है पुल की लंबाई बच्चों अब की बार हो गई है चार सौ मीटर। ध्यान से समझ लीजिएगा इस बात को। तो यहाँ से रेलगाड़ी और जो पुल की कुल लंबाई होगी बच्चों वो होगी दूरी, तो वो दूरी टोटल कितनी बनती है बच्चों, P plus में आठ सौ मीटर बन जाएगी। ये तो हो गई distance, और टाइम कितना दे रखा है इसमें बच्चों, हंड्रेड सेकेंड। क्लियर है। इसी तरह से दूसरी सिचुएशन जो है उसमें distance कितनी बनी बच्चों हमारी, P plus में फोर हंड्रेड, और जो टाइमिंग होगी बच्चों उसके अंदर वो कितनी होगी, सिक्सटी सेकेंड। ओके, ये आया हमारे पास। तो जो आपको पता बच्चों कि दूरी बटे में जो टाइम होता है तो वो चाल को शो करता है। अब रेलगाड़ी ही एक है जो इसको भी पार कर रही है और रेलगाड़ी इस पुल को पार कर रही है, तो उसकी चाल जो है वो समान रहेगी। तो इसका मतलब जो फर्स्ट कंडीशन है वहाँ से हमारे पास चाल क्या आएगी, P plus में एट हंड्रेड डिवाइडेड बाय में हंड्रेड और इक्वल टू यहाँ से भी चाल आएगी हमारे पास P plus में फोर हंड्रेड और डिवाइडेड बाय में सिक्सटी। ओके, ये भी गाड़ी की चाल है, ये भी गाड़ी की चाल है, दोनों को आप इक्वल रख दीजिएगा। यहाँ से आप इसको इस तरह से कैंसिल भी कर सकते हैं, क्रॉस मल्टीप्लाई कीजिएगा तो यहाँ से कितना आएगा बच्चों, थ्री पी प्लस में कितना होगा ट्वेंटी फोर हंड्रेड, और यहाँ से क्या आएगा बच्चों आपके पास फाइव पी और प्लस में टू थाउजेंड। तो जब आप इनको इंटरचेंज करते हो, जैसे फाइव पी में से थ्री पी माइनस करते हो तो कितना आता है बच्चों, टू पी, और इसी तरह से चौबीस सौ में से दो हज़ार माइनस करते हो तो कितना आता है बच्चों, फोर हंड्रेड। क्लियर है। तो P की वैल्यू कितनी आ गई बच्चों यहाँ पे टू हंड्रेड मीटर, और P की लंबाई जो है बच्चों वो गाड़ी की लंबाई है, तो इसका मतलब आपका ऑप्शन क्या आ गया यहाँ से दो सौ मीटर। समझ पाए रहे हो इस बात को? तो इस तरह से एक डायग्राम बना के आप करते हो तो बहुत आसानी से क्वेश्चन हो जाता है। अभी तो मैंने आपको समझाया है, तो आप इसको डायरेक्ट यहाँ से कर सकते हैं, ये लिखने की ज़रूरत नहीं है आपको। इसी तरह से ये भी लिखने की ज़रूरत नहीं है, आप डायरेक्ट थ्री पी और फाइव पी, तो टू पी आ जाएगा आपके पास। इसको इससे मल्टीप्लाई कीजिएगा, इससे इससे मल्टीप्लाई कीजिए तो दोनों का डिफरेंस आप यहाँ लिख के इस तरह से फास्ट निकाल सकते हो। ओके, मुझे उम्मीद है बच्चों आज की क्लास आपको बहुत अच्छी लगी होगी, सभी कंसेप्ट अच्छे से क्लियर हुए होंगे। सो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना मत भूलिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और नोटिफिकेशन बेल को जरूर प्रेस कीजिएगा ताकि time to time important videos की नोटिफिकेशन आप तक आती रहे। Thanks for watching.